हम सबके घरों में एक इस तरह की Tray होती है फ्रिज में, जो कि अंडे रखने के काम आती है। अब जिसके घर में सब लोग अंडे खाते हैं वो लोग तो फ्रिज में रखते हैं, पर कुछ लोग मेरे जैसे भी होंगे जो अंडे नहीं खाते होंगे तो फ्रिज में नहीं रखते होंगे। मैं भी नहीं रखती, अंडे बाहर ही रखती हूँ। तो अब क्या करते हैं, सोचते हैं इस Tray का तो कोई काम है नहीं, निकाल के बाहर कर दी और प्लास्टिक जो अपना बेकार पड़ा है वहाँ पर फेंक दी। तो आज इसी का इस्तेमाल करें। नमस्कार, JugaaduBesty पर आज का नन्हा सा जुगाड़ जो आपको भी यकीनन बहुत खूबसूरत लगेगा। भाई जब बात हो रही होती है प्लास्टिक की तो मेरा एक जो जुनून है कि हर छोटी से छोटी प्लास्टिक को इस्तेमाल करिए, बस थोड़ा सा उसको खूबसूरत बनाइए और खूबसूरत बनाना आपके हाथ में है। आपने अगर ठान लिया कि हर छोटी से छोटी प्लास्टिक को आप अपने गार्डन में ही समा लेंगे एक खूबसूरत अंदाज में, तो आपको यकीन मानिए कभी निराशा नहीं होगी। ये देखिए, यहाँ पर मैंने इस Tray में जहाँ पर आप में से कुछ लोग अंडे रखते होंगे तो वहाँ पर मैंने ये कोन फंसा रखे हैं, छोटे-छोटे कोन्स बहुत पहले मैंने शेयर किए थे JugaaduBesty पर, यानी कि इसी चैनल पर। और एक उन लोगों के लिए भी एक अपडेट, जो लोग सोचते हैं कि छोटे-छोटे जो भी मैं DIY करती हूँ एक वक्त के बाद फेंक देती हूँ। जी नहीं, मेरे पास हर वो छोटी से छोटी चीज़ मौजूद है जो मैं DIY करती हूँ। कुछ भी नहीं किया भाई, चारों कोनों पे एक रस्सी बांध दी और लटका दिया। जहाँ जहाँ अंडे रखते हैं वहाँ वहाँ पर मैंने ये लगा दिए कोन्स और अपना रंग बिरंगे जो भी छोटे-छोटे पॉट्स में लग सकते हैं पौधे वो सारे लगा दिए, है ना। अब हो सकता है कि आपके पास ये कोन्स ना हो तो आप सोचेंगे फिर तो ये Tray आपके लिए बेकार हो गई, क्या करेंगे? नहीं भाई, उसका भी जुगाड़ है। ये कोन्स भी बेकार, आपके घर में अगर बच्चे होंगे तो कुछ ना कुछ इस तरह के कोन्स में खाते होंगे, फिर भी अगर ये कोन्स नहीं है तो भी काम चलाना है ना। ये देखिए, यहाँ पर दो मैंने बॉटल्स लगाई हैं और बॉटल उस साइज़ की लेंगे जो साइज़ आपके इस Tray में समा सके, यानी कि फिट हो सके। तो छोटी वाली बॉटल उठाइए, कफ सिरप की या बहुत सारी आपके घर में पड़ी होंगी, और आप भी इस तरह से अपनी Tray को इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एक कोने में टंगा हुआ था और आज इसमें पानी दिया। थोड़ा धूप की भी ज़रूरत होती है, चूँकि जब धूप कम होती है, जगह कम होती है, तो बहुत सारे पौधों को शिफ्ट वाइज हमें धूप दिखानी होती है। आज धूप खाने का इसका टर्न था और जब इसको धूप में टांगा तो खूबसूरती इतनी खूबसूरत लगी कि सोचा आप तक भी पहुंचाती हूँ। आपको कितनी खूबसूरत लगी ये तो आप ही बताएंगे, पर हाँ, जाते जाते वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस फ्री की खूबसूरती के साथ साथ सब्सक्राइब वाला बटन भी बिल्कुल फ्री है, जल्दी से दबाइए, चैनल के हिस्सा बनिए, ढेर सारे जुगाड़ भी देखिए जो अभी तक शेयर हो चुके हैं। जल्दी मिलूंगी किसी अगले जुगाड़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।